हेलो स्टुडेंट्स मैं हूं रभिकमर सक्षेन आपका अपना प्यारे चैनल नंबर वन क्लासिस में आपका स्वागत है आज हम बात करने जा रहे हैं एडवांटेज एडवांटेज और फ्रिक्षन के बारे में ठीक है तो सबसे पहले हम बात करेंगे एडवांटेज और फ्रिक्षन ठीक है एडवांटेज और फ्रिक्षन मतलब की जो है फ्रिक्षन का क्या क्या फाइदे हैं फ्रिक्षन के जो है क्या क्या फाइदे हैं ठीक है उसके बात जो हम बात करेंगे डिस एडवांटेज और फ्रिक्ष friction के जो है क्या क्या नुकसान है friction के चलते हैं में क्या क्या जो है नुकसान होता है ठीक है इन दोने बातों के उपर हम लोग आचा अचा करने जा रहे हैं ध्यान दीजिए यह question जो है कई एक बार जो है सबसे पहले हम बात करते हैं advantage of friction तो friction क्या है friction को जो है हम लोग बोलते हैं necessary evil ठीक है necessary evil it is also known as necessary evil क्योंकि friction जो है अगर हमारे दैनिक जीवन में नहीं होगा तो हम बहुत सारे कामों को हम नहीं कर पाएंगे हम बहुत सारे कामों को नहीं कर पाएंगे what are the advantages of friction we are going to see in this lecture first we will see the advantages of friction then we will see the disadvantage of friction ठीक है तो सबसे पहले जो है पहला number friction helps us to walk on the ground with the help of friction we can walk on the ground or we can walk on the floor or anywhere ठीक है तो बिना friction के जो है हम कहीं भी चल नहीं सकते हैं ठीक है without friction we can't walk we will sleep always ठीक है हम लोग जो है हमेशा जो है slip कर जाएंगे ठीक है तो friction जो है हमें जो है चलने में मदद करता है हमें जो है टाहलने में मदद करता है हम जब एक जगा से दुसरे जगा जाते हैं तो friction जो है हमें मदद करता है अगर friction नहीं रहे तो हम बार बार जो है due to friction ठीक है अभी हम अभी हम लिख रहे हैं ठीक है if we are writing on paper or board because of friction because of friction if there is no friction if friction doesn't exist then we can't write on the paper or board अगर friction नहीं होगा तो हम जो है paper पर या blackboard पर या board पर हम लोग नहीं लिख पाएंगे क्योंकि pen या chalk pen or chalk ठीक है कोई भी रहे जो लिखने का जो हम लोग यूज करते हैं लिखने के लिए पेन और चॉक ठीक है या पेन और paper के बीच में पेन और paper के बीच में या chalk और board के बीच में जो है क्या होता है friction होता है क्या होता है friction होता है जिसके चलते हैं हम लिख सकते हैं ठीक है without friction it is impossible to write on paper और board ठीक है तो second point क्या है we can write on a paper or on the board due to friction हम जो है paper पर या board पर लिख सकते हैं friction के चलते हैं ठीक है third point friction helps in stopping a vehicle on applying the brakes ठीक है friction helps in stopping the vehicle on applying the brakes without friction we can't stop any vehicle without friction we can't stop any vehicle which are moving हम जो है बीना friction के जो है किसी भी वेहिकिल को नहीं रोख सकते हैं if we are applying the brake then friction helps to stop the vehicle which are moving जब हम जो है force को जब हम brake को लगाते हैं तो friction क्या करता है वो जो है टायर को टायर को जो है आगे बढ़ने से रोखता है टायर को आगे बढ़ने से रोखता है क्योंकि हमने जो है पढ़ा था अगर motion जो है अगर जो है friction जो है राइट वर डिरेक्शन में है sorry अगर मोशन जो है राइट वर डिरेक्शन में है तो friction जो है अमेशा लेफ़ डिरेक्शन में लगेगा यही कारण है because of these it helps to stop the vehicle when we apply the brakes जब हम brake को लगाते हैं तो यही कारण है कि गाड़ी जो है रुख जाता है या वेहिकिल जो है रुख जाता है अगर फ्रिक्शन नहीं होता तो नहीं रुखता ठीक है okay fourth point it helps in generating the heat when we rub our hands together ठीक है friction के चलते due to friction when we are rubbing the hands together when we are rubbing the hands together in the cold season we feel the heat जब हम जो है थंडी के दीनों में जब हमेंशनदा मेरा क्या करते हैं की अधो क्या करते हैं यह किसके कारण है friction के कारण when we are rubbing the hands together than it generates heat यह क्या करता है heat generate करता तो यह हमारे लिकिए क्या है फाइदा है ठीक है यह क्या है फाइदा है तो fourth number क्या है it helps in generating the heat when we rub our hands together ठीक है यह आपका हो गया number five we can't fix the nail in the wood or wall if there is no friction अगर friction नहीं रहता ध्यान दिजे my dear students अगर friction नहीं रहता तो आप दिवाल में जो है काटी को नहीं ठोक पाते हैं आप जो है the wall or wood ठीक है अगर friction नहीं रहता तो हम जो है दिवाल में काटी को या लकडी में काटी को हम नहीं ठोक पाते हैं क्योंकि वो friction के चलते जो है रुका हुआ है friction के चलते जो है रुका हुआ है उसमें जो है चला गया इतना समझ में आ गया चलिए next point asteroids are burnt in the atmosphere before reaching the earth due to friction so it helps to prevent the life of earth by burning the asteroids ध्यान दिजे asteroids क्या होते है asteroids what is asteroids तो asteroids जो है मतलब जो छोटे छोटे चोटे तारे होते हैं small stars छोटा छो टारा होता है वह क्या करता है कभी कभी जो है गिर जाता है कभी कभी जो है आसमां चोटी जो होते है जो टारे गिरते हैं तारे जो है एकास से तूटकर गिरते हैं तो क्या होता है फ्रिक्षन के चलते वो जो तारे हैं जो छोटा छोटा जो तारा है वो जो है अट्मोस्फियर में जो ही वपन हो जाता है ध्यां दिजै अस्टोइट्स और बंट in the atmosphere in the atmosphere before reaching the earth वो जो कि asteroid जब अगर माल लिजे नीचे गिरता ठीक है तो atmosphere में तो नहीं मतलब जलता जिसके चलते जो है प्रिच्वी पर गिर जाता तो प्रिच्वी का जो है लाट जो है घड़ जाता तो friction जो है हमें मदद कहता है asteroids are burnt in atmosphere before reaching the earth due to friction so it helps to prevent the life of earth by burning the asteroids यानि कि friction का जो है बहुत बहुत इंपरेंट है friction is very very important in our daily life in our lives ठीक है friction जो है अमारे जीवन में जो है बहुत बहुत आवे सक है so now I discuss about the advantages of friction ठीक है there are six points I discuss about the advantages of friction six points है हमने जो है friction के बारे में जो है हमने discuss किया what are the advantages of friction first we discuss that friction helps to walk on the ground number second we can write on a paper or on the board due to friction number three friction helps in stopping the vehicle on applying the brakes and number four it helps in generating the heat when we rub our hands together and number five we can not fix the nail in the wood or wall if there is no friction and last one is asteroid are burnt in the atmosphere before reaching the earth due to friction so it helps to prevent the life of earth by burning the asteroids ठीक है अब जो है हम लोग discuss कने जा रहे हैं disadvantage of friction now we are going to discuss about the what are the disadvantages of friction okay we will discuss about the disadvantage of friction what are the disadvantage of friction in beginning as you told as I told you the friction is a necessary friction जो है हमारा मतलब की बहुत जरूरी दुस्मन है ठीक है जरूर हमारा जो है दुस्मन है लेकिन बहुत जरूरी है ठीक है कभी कभी हमारे लिए जो है दुस्मन भी जो है बहुत अच्छे काम कर जाते हैं जो हमारे जो है दोस्त नहीं कर पाते हैं ठीक है उसी प्रकार से friction है ठीक है so we will discuss about the what are the disadvantage of friction number one friction produces a lot of heat in various parts of machine and this leads to the wastage of energy of heat ठीक है तो friction के चलते क्या होता है कि मालों यह machine का जो बहुत सारा parts में जो है heat generate होता है क्या होता है heat generate होता है और यह heat जो है मतलब की wastage of energy क्योंकि आधाज मतलब कुछ energy ठीक है कुछ energy जो है हमें जो है बर्बाद हो जा रहे हैं friction के चलते friction के चलते ठीक है point को धियान दीजे friction produces a lot of heat in various parts of machine and this leads to wastage of energy of heat तो friction के चलते जो है machine के parts में जो है क्या होता है heat generate होता है और जिसके चलते जो है यह क्या होता है एनरजी का लॉस होता है क्योंकि अगर यह हीट जनरेट इस मतलब कि यहां पर नहीं होता तो उससे कुछ काम होता है जो है जनरेट होने के चलते हमारा एनरजी क्या हो जा रहा है बियर्थ हो जा रहा है ठीक है पहला पॉंट second point it opposes the motion hence energy is needed to overcome the friction ठीक है hence more energy is needed more energy is needed to overcome the friction क्या बता है friction जो है अपोस करता है motion का actually in beginning I told you friction always opposes the motion so we need the more energy to overcome the friction so it is the disadvantage of friction because we need more energy we need more energy to overcome the friction friction के चलते जो है friction क्या करता है motion का क्या करता है अपोस करता है friction जो हमेशा जो है जो गती है उसका क्या करता है बिरोध करता है तो अगर हमको जो है motion करना है हमें जो है गती में लाना है किसी बोडी को तो हमें जो है क्या करना पड़ेगा ज्यादा effort लगाना पड़ेगा तो यह क्या है disadvantage है ठीक है number three noise production in machine is irritating as well as leads to energy loss ठीक है friction के चलते due to the friction irritating noise are produces and it leads to the energy loss also it leads to the energy loss also friction के चलते जो है बहुत सारा machine में आवाज आपको सुनाई देता होगा ठीक है जब machine जो है काम करता है आप घर के आसपास में देखते होंगे चाहे आप जो है अपने घर के आसपास में कभी-कभी महसूस करते होंगे कोई machine चालू हुआ तो पूरा आवाज करने लगता है जो है उसके चलते जो हमें एनर्जी को भी लॉस होता है ठीक है एनर्जी का भी लॉस होता है यह होगी आपका नमबर थ्री नमबर फॉर lot of effort and money goes in using the techniques like greasing oiling to overcome the friction actually क्या होता है फ्रिक्षन को फ्रिक्षन से overcome होने के लिए फ्रिक्षन से बचने के लिए हम जो है वागती है क्या हम पैसा से खरीते है ठीक है तो हम जो है मदल यहाँ पर क्या कर रहे हैं अपना energy को लगा रहे हैं अपना time को waste कर रहे हैं पैसा ठी禁दा थ्रिक्षन ज सब्सक्राइब कंद आब आवाज कम करे ज्यादा जो है मतलब of strength हो गया lot of effort lot of effort हम अपना effort को लगा रहे हैं and money तेल खर देंगे तो पैसा लगेगा ग्रीस खर देंगे तो पैसा लगेगा goes in using the technique like greasing and oiling to overcome the friction ठीक है यह आपका चौथा point हो गया और जो है you can add one more point क्या होता है कि हम जो है आटो मोबाइल में जो है हमारा जो है ज्यादा तर जो है fuel जो है waste हो जाता है due to friction ठीक है due to friction ठीक है friction के चलते जो है हम आटो मोबाइल को इंजीन हो गया ठीक है जो इंजीन हो गया उसमें ज्यादा तर fuel हो जाता है waste कर जाता है friction के चलते friction के चलते ठीक है more amount of oil or fuel waste is due to the friction in automobile engine ठीक है ध्यान दिजे more amount of oil or fuel waste is in automobile engine due to the friction friction के चलते ज्यादा तर फ्यूल हमारा बरबाद हो जाता है हमारा जो तेल है जो गाड़ी में जो डाल रहे हैं वो जो है बरबाद हो जारा friction के चलते ठीक है hence we discuss about the disadvantage of friction there are four points as I discussed first one is friction produces a lot of heat in various parts of machine and this leads to the wastage of energy of heat and second one is it opposes the motion hence more energy is needed to overcome the friction and third point as I discussed noise production in the machine is irritating as well as the lead to the energy loss and fourth one is lot of effort and money goes in using the technique like greasing and oiling to overcome the friction hence today I discuss about the what are the advantage of friction and what are the disadvantage of friction if you feel this lecture is helpful for you then subscribe subscribe our channel like the video share the video and comment on this video अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आपको ये आपके लिए मददगार साविद हो रहा है तो आप ये इस वीडियो को लाइक कीजिए share कीजिए comment कीजिए अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe कीजिए तब हम बीदा लेते हैं तब तक के लिए बने रहिए धन्यवाद